Hey guys welcome back to my channel R for Ruby style place और मैं हूँ रूबी और आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही स्पेशल डिश जो कि यूपी साइड में बहुत ही फ़ेमस है, वो है दाल की गुजिया जिसे हम गोजा भी कहते हैं। तो ये बहुत ही अच्छा लगता है नाश्ते में, डिनर में आप कभी भी बना सकते हैं और बहुत ही क्रिस्पी लगता है। अगर आप इस तरह से उसे फ्राई कर दे तो बहुत ही अच्छा लगता है नाश्ते में, तो ये बेस्ट ऑप्शन है। तो आप इसे ज़रूर एक बार ट्राई करें और हाँ, अगर ये रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके ज़रूर बताएँ मेरा वीडियो कैसा लगा और साथ ही साथ शेयर करें। तो चलिए देख लेते हैं बिना देर किए हुए कि ये रेसिपी कैसे बनी है। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है तकरीबन डेढ़ सौ ग्राम चने की दाल ली है, जिसे मैंने ओवरनाइट पानी में भिगो कर रख दिया था, जिससे कि वो अच्छी तरह से फूल गई है। उसे अच्छे से हम पानी में धो लेंगे। मैंने यहाँ पे धो के रखा है, जिससे कि वो अच्छी तरह से साफ हो जाए। उसके बाद मसालों के लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक चम्मच जीरा, एक कली लहसुन, हाफ टेबल स्पून लिया है मैंने यहाँ पे मिर्च और आठ दस मिर्च ले लिया है। आप अपने अकॉर्डिंग मिर्च ले सकते हैं। उसके बाद दोनों को जार में ले लेंगे और महीन पेस्ट कर लेंगे। बिल्कुल भी मोटा नहीं रखेंगे, नहीं तो अच्छा नहीं लगेगा। उसके बाद दोनों को ही हम एक बाउल में निकाल लेंगे, दोनों ही पेस्ट को। इसमें मैंने मसाला भी मिक्स कर दिया है। उसके बाद हम एक टेबल स्पून, छोटी टेबल स्पून लेंगे, चम्मच स्वाद के अनुसार नमक लेंगे और सभी को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और ये हमारा स्टफिंग का पेस्ट रेडी है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे कि हर तरफ नमक वगैरह मिल जाए। उसके बाद हमने नॉर्मल यहाँ आटा गूंद लिया है, जैसे हम लोग रोटी का आटा गूंदते हैं उसी तरह नॉर्मल। अब चलो हम इसकी गुजिया बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक लोई ले ली है, थोड़ी सी बड़ी लोई लेंगे क्योंकि यहाँ पे हमें थोड़ा सा मोटा बेलना रहता है। और इसको हमने इतना बड़ा एक पूड़ी के तरह हम लोग इसे बेल लेंगे और उसमें स्टफिंग को डाल देंगे। अब इसे हम इस तरह से फोल्ड करके और हाथ फिंगर की हेल्प से इस तरह से दबा देंगे। ये हमारा गुजिया शेप में बन जाएगा। तो ये रहा हमारा गुजिया। मैं आपको एक और बना के दिखाती हूँ कि मैंने ये किस तरह से बनाया था। तो फिर हम इस तरह से एक गोल लोइया बना लेंगे और उसे हम इस तरह से बेल देंगे। एक पूड़ी के शेप में जैसे कि मैंने बताया था। और फिर हम इसमें अपनी स्टफिंग को डाल देंगे। और फिर फिंगर की हेल्प से उस सेम उसी तरह से हम इसे, इसमें थोड़ा सा स्टफिंग ज़्यादा हो गया है तो उसको हम एक्स्ट्रा को ऐसे निकाल देंगे। और ये हमारी गुजिया बन के रेडी है। तो सभी को हम, मैंने इस तरह से बना लिया है। उसके बाद एक कुकर में एक कुकर हमने ले लिया है, उसको गर्म होने के लिए रख देंगे और उसमें पानी डाल देंगे। जितना आपको ज़रूरत है, जितने में हमारा जो है गुजिया भीग जाए मतलब ऊपर तक पानी आ जाए, उतना हमको पानी चाहिए। आप चाहें तो इसे डबल बॉयलर के प्रोसेस से भी कर सकते हैं, बट मैं इसी तरह बनाती हूँ। उसके बाद मैंने यहाँ पे एक चम्मच रिफाइंड, दो चम्मच डाल दिया है। इससे क्या होगा कि जो हमारा गुजिया है वो चिपकेगा नहीं। अब ये हमारा जो पानी है उबाल लेने लगा है तो हम इसमें डालेंगे अपनी गुजिया। एक एक करके हम सारी जो गुजिया है उसमें डाल देंगे। अब हमने इसमें सारी गुजिया डाल दी है, अब हम इसको बंद कर देंगे कुकर को। और इसमें हम तकरीबन दो तीन सीटियाँ लेने देंगे जब तक ये हमारा हो नहीं जाता। तो ये हमारे दो तीन सीटी, उसके बाद मैंने प्रेशर निकलने के बाद इसको चेक किया। तो ये देखिए बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा है, यानी कि हमारी गुजिया रेडी है बनके। तो ये हमारा हो चुका है तो अब हम इसको फ्राई करते हैं। तो इसमें हम अपना रिफाइंड डाल देंगे।
जो हमारा तेल, इसमें हम इसको इस शेप में काट लेंगे। अभी बहुत ही गर्म है तो इसलिए हमने इसको छोटा छोटा पीस में काट लिया है और तेल हमारा गर्म चुका है तो हम इसमें अब अपना डाल देंगे। और हम इसको गोल्डन ब्राउन होने तक इसको अच्छे से तल लेंगे। एक साइड हो जाएगा तो हम उसको दूसरी साइड कर लेंगे। तो ये हमारी गुजिया हो चुकी है गोल्डन ब्राउन। अब हम इसको निकाल लेंगे एक प्लेट में। अब हम इसे एक प्लेट में सर्व कर देते हैं। तो इसको आप नाश्ते में चाय और हरी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे इसे सर्व कर, प्लेटिंग कर दी है। तो इसमें हम नॉर्मल हरी चटनी डालेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं। मैंने।